नमस्कार। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा विषय रहेगा Economic planning पार्ट टू, अर्थात आर्थिक नियोजन भाग दो, जिसके अंतर्गत हम आपको कराएँगे उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व नियोजन के अंतर्गत आर्थिक विकास की रणनीतियाँ, आर्थिक नियोजन की उपलब्धियाँ व आर्थिक नियोजन की असफलताएँ। सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व नियोजन के अंतर्गत आर्थिक विकास की रणनीतियाँ। प्यारे बच्चों, भारत सरकार ने जो आर्थिक नियोजन को अपनाया था उसकी विशेषताओं का अध्ययन हम दो अवधियों में करेंगे। पहले चरण में उन्नीस सौ इक्यावन से और उन्नीस सौ इक्यानवे तक जो रणनीति सरकार ने अपनाई थी उसके बारे में, और दूसरे चरण में उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद की रणनीतियाँ, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार लागू किए गए थे, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी या नई आर्थिक नीति लागू किए गई थी, जिसमें तीन मुख्य आर्थिक सुधार किए गए थे, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण। इसलिए आज हम प्रकाश डालेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे तक की जो विशेषताएँ थी भारतीय आर्थिक नियोजन की, उन पर। तो बिंदुवार विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। नंबर वन पर है सार्वजनिक क्षेत्र का को अधिक महत्व या सार्वजनिक क्षेत्र पर अधिक भरोसा। जो योजनाएँ, जो नियोजन को अपनाया गया था, तो उसमें जैसे ही हमारा भारत देश आजाद हुआ था उस समय हमने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया था, निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र, जिसमें दोनों विशेषताएँ पाई जाती हैं। लेकिन नियोजन काल में ज्यादा महत्व सार्वजनिक क्षेत्र को दिया गया था। इसको हम एक उदाहरण के द्वारा भी बता सकते हैं, जैसे कि उन्नीस सौ छप्पन की औद्योगिक नीति। उन्नीस सौ छप्पन की जो औद्योगिक नीति थी उसमें सत्रह उद्योगों को सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित रख दिया गया था, जबकि केवल बारह उद्योग निजी क्षेत्र के लिए आरक्षित किए गए थे। उसका भी कारण था। उसके क्या कारण थे? क्योंकि देखो, आर्थिक विकास के लिए ऐसे कई उद्योग थे जो निजी क्षेत्र की क्षमता से बाहर थे, यानी कि निजी क्षेत्र उनको हैंडल नहीं कर सकता था, इसीलिए सार्वजनिक क्षेत्र को अधिक बढ़ावा दिया गया।
आधारिक संरचना के उद्योग जैसे यातायात, बिजली अर्थात ऊर्जा से संबंधित उद्योग, उनमें निजी क्षेत्र की कोई रुचि नहीं थी उनमें विकास करने की या उनमें आगे बढ़ने की, इसीलिए भी सार्वजनिक क्षेत्र को अधिक बढ़ावा दिया गया। सार्वजनिक क्षेत्र को संभालना आसान था सरकार के लिए, जबकि निजी क्षेत्र अपने हिसाब से लाभ अधिकतमीकरण के उद्देश्य को सामने रखकर उत्पादन करती है, जबकि सार्वजनिक क्षेत्र वो सामाजिक कल्याण या सार्वजनिक कल्याण को अधिक महत्व देता है। निजी क्षेत्र जो था वो पिछड़े प्रदेशों में उद्योग धंधे या विकास करने के हक में नहीं था, अर्थात निजी क्षेत्र की पिछड़े हुए प्रदेशों में या ग्रामीण इलाकों में जो विकास करने की या उद्योग धंधे स्थापित करने की कोई भी रुचि नहीं थी, इसलिए सार्वजनिक क्षेत्र को अधिक महत्व दिया गया था। सेकंड पॉइंट है निजी क्षेत्र का नियंत्रित विकास। जो निजी क्षेत्र है उसका नियंत्रित विकास किया गया, नियंत्रण में रख करके, जैसे कि औद्योगिक विकास एवं नियमन कानून 1948 पास किया गया, जिसमें उद्योग धंधे लगाने के लिए लाइसेंस लेना अनिवार्य था, रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य था। इसके लिए ऑफिसेज यानी कि कार्यालयों के चक्कर लगाने पड़ते थे, काफ़ी समय लगता था और उद्योग धंधे स्थापित करने में काफ़ी देरी हो जाती थी और जो उद्यमी था वो काफ़ी हतोत्साहित हो जाता था। एकाधिकारी एवं प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार कानून 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर लागू किया गया, अर्थात एमआरटीपी एक्ट लागू किया गया। एमआरटीपी एक्ट लागू कर दिया गया, जिससे क्या था कि जो भी कोई उद्योग धंधे लगाता है उसका कई बार इंस्पेक्शन होता था, कई प्रकार के अधिकारियों के द्वारा इंस्पेक्शन होता था। जो भी उद्योग धंधे थे या जो निजी क्षेत्र था उसको उस, उसकी वजह से निजी क्षेत्र का नियंत्रित विकास किया गया। एक कंपनी जो एकमात्र भारी उद्योगों की कंपनी थी, भारी उद्योग से संबंधित, जो कि TISCO, Tata Ispat and steel company, Tata iron and steel company जो थी टिस्को, जिसकी 1907 में स्थापना हुई थी, जो आज़ादी से पहले की एकमात्र कंपनी थी, एकमात्र भारी उद्योग था, उसको काफ़ी एडवर्स इफेक्ट, उस पर काफ़ी एडवर्स इफेक्ट यानी कि बुरे प्रभाव पड़े थे, यानी कि उसका काफ़ी लॉस हुआ था इस तरह के कानून से। तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट यही कहता है कि जो निजी क्षेत्र का था उसका नियंत्रित विकास किया गया था। तीसरा पॉइंट हमारे पास है लघु उद्योगों को संरक्षण व भारी उद्योगों को का नियमन। जो लघु उद्योग थे उनके लिए उनको काफ़ी संरक्षण, काफ़ी प्रोटेक्शन मिला। वो कैसे? लघु उद्योगों के लिए कई वित्तीय संस्थाएँ स्थापित की गई थी और लघु उद्योगों का जो माल था, जो लघु उद्योगों में जो भी सामान बनता था उसको विश्व प्रसिद्ध बनाने के लिए कई प्रकार के मंडल यानी कि कई प्रकार के बोर्ड स्थापित किए गए। जैसे हथकरघा बोर्ड है, रेशम का बोर्ड है, तो रेशम बोर्ड है, तो इस प्रकार से उनको काफ़ी प्रोटेक्शन दिया गया, जबकि बाहरी उद्योगों को रेगुलेशन मतलब उसका उनका नियमन किया गया। फोर्थ पॉइंट है सामरिक महत्व के बाहरी उद्योगों का विकास। सामरिक महत्व यानी कि कौन से सामरिक उद्योग कौन से होते हैं? सामरिक उद्योग वो होते हैं जो मध्यवर्ती यानी कि जो सर्वव्यापी मध्यवर्ती यूनिवर्सल इंटरमीडियरी जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो होते हैं। जैसे बिजली है, इंजीनियरिंग है, लोहा इस्पात वगैरह, जो बीच में यानी कि मध्यवर्ती उपभोग के काम आते हैं, यानी कि जो भी उत्पादन होता है, जो भी उद्योग धंधे हम शुरू करते हैं तो उनमें काम में आते हैं, उनमें सहायक सिद्ध होते हैं, तो उनको ज़्यादा महत्व दिया गया था। फिफ्थ पॉइंट है बचत और निवेश में वृद्धि की गई। देखो जो इस जो स्ट्रेटजी थी उसमें बचत और निवेश को प्रोत्साहन दिया गया। देखो बचतों को प्रोत्साहन देने के लिए ब्याज की दर को बढ़ा दिया गया, ऊंचा किया गया, क्योंकि ब्याज की दर ज़्यादा होगी तो लोग ज़्यादा बचत करेंगे। करों में भारी छूट दी गई, करों में छूट देंगे तो लोग क्या करेंगे, बचत होगी और बचतों को प्रोत्साहन मिलेगा। और क्या हुआ कि जो ग्रामीण क्षेत्र था उसमें बैंकों की शाखाएं खोली गई। जैसे 2 अक्टूबर 1975 में भारतीय ग्रामीण अक्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई थी। जो अक्षेत्रीय ग्रामीण बैंक थे यानी कि आर आर बीज, वो उनकी स्थापना सबसे पहले 1975 में 2 अक्टूबर 1975 में गांधी जयंती के अवसर पर की गई थी। इसीलिए की गई थी कि ताकि छोटी-छोटी बचतें गांव में या जो पिछड़े इलाके हैं वहां पर भी लोग अपनी छोटी-छोटी बचतों को कर सकें। छठा पॉइंट है विदेशी प्रतियोगिता से संरक्षण। जो भी हमारे उद्योग धंधे थे, जो भी छोटे-छोटे उद्योग थे, उनमें जो निर्मित वस्तुएं थी उनको विदेशी प्रतियोगिता से बचाना था। वो कैसे? अगर कोई विदेशी सामान आता है भारत के अंदर तो उसमें आयात शुल्क ज़्यादा लगा दिए जाते थे और जो हमारा सामान था उस पर बाहर जाता था तो निर्यात पर से प्रशुल्क हटा दिए गए थे। तो इससे क्या है, उससे उनको प्रोत्साहन मिला, उनको प्रोटेक्शन मिला, संरक्षण मिला। सातवां पॉइंट है निर्यात प्रोत्साहन एवं आयात प्रतिस्थापन।
जो ये स्ट्रेटजी अपनाई गई थी, इसमें निर्यातों को प्रोत्साहन दिया गया, यानी कि जो निर्यात थे एक्सपोर्ट को प्रमोशन दिया गया। जो भी निर्यात करते थे, यानी कि निर्यातकर्ताओं को करों में छूट दी गई थी, उनको काफ़ी हेल्प दी गई थी। और जो आयात थे, जिन वस्तुओं का आयात करते थे उनके प्रतिस्थापन, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशंस, यानी कि जो वस्तुएं हमारे देश में आयात होती थी उसी तरह की वस्तुएं अपने देश में ही बनाने के लिए प्रोत्साहित किया गया था छोटे और जो लघु उद्योग थे उद्योगपतियों को कि भी अपने ही देश में उन चीज़ों का उत्पादन हमें करना चाहिए। नेक्स्ट है विदेशी पूंजी निवेश पर प्रतिबंध। विदेशी जो पूंजी है एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, विदेशी पूंजी पर प्रतिबंध लगाया गया। इसके लिए एक एक्ट लागू किया गया जिसको हम फेरा एक्ट बोलते हैं, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1973, जो कि संसद में पास किया गया। फेरा फेरा कानून लागू किया गया। जो विदेशी मुद्रा थी उसके प्रोटेक्शंस के लिए इसको लागू करना था। जो विदेशी मुद्रा के भंडार, जब ये एक्ट लागू किया गया था तो हमारे देश में विदेशी मुद्रा के भंडार सीमित मात्रा में थे और जो विदेशी करेंसी है या जो विदेशी मुद्रा है उसका सदुपयोग करना था इसका उद्देश्य। कि भी जो फेरा जो कानून लागू किया गया था कि विदेशी भुगतान पर नियंत्रण करना था और विदेशी जो मुद्रा के भंडार हैं उनका सदुपयोग करना था। लेकिन 1999 में दूसरा कानून आ गया, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद की हम बात कर रहे हैं, उसका नाम था फेमा। फेरा उस टाइम पे ख़त्म हो गया। तो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले जो कानून लागू हुआ था वो था फेरा एक्ट 1973, जो कि विदेशी मुद्रा भंडार की रक्षा यानी कि उसका सदुपयोग करना था, जिसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट है केंद्रीयकृत नियोजन। केंद्रीयकृत नियोजन का मतलब था कि सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग, समृद्धि और विकास के कार्यक्रम राज्य स्तर पर आधारित थे, केंद्रीयकृत थे, यानी कि जो विकास के उद्देश्य थे और उद्देश्यों को प्राप्त करने के जो साधन थे उसमें किसी प्रकार का भी विरोधाभास नहीं था। तो ये थी मुख्य विशेषताएं उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व नियोजन के अंतर्गत जो आर्थिक विकास की के लिए हमने अपनाई थी। नेक्स्ट हम आपको कराएंगे आर्थिक नियोजन की उपलब्धियां क्या थी। आर्थिक नियोजन की या आर्थिक योजनाओं की उपलब्धियां इस प्रकार से है। नंबर वन है राष्ट्रीय आय में वृद्धि, इंक्रीज इन नेशनल इनकम।
राष्ट्रीय आय में वृद्धि आर्थिक समृद्धि का प्रतीक होती है। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो उस समय राष्ट्रीय आय में वृद्धि ना के बराबर थी, लगभग ज़ीरो पॉइंट में पाँच प्रतिशत थी, जिसे क्या पता चलता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था उस समय एक गतिहीन और पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था थी। और योजनाओं की अवधि में, योजनाओं की अवधि में जो वार्षिक राष्ट्रीय आय में वार्षिक जो वृद्धि दर रही वो पाँच प्रतिशत रही, औसतन पाँच प्रतिशत रही, जिससे क्या पता चलता है कि जो गतिहीनता के और गरीबी के दुष्चक्र को तोड़ने में सहायक सिद्ध हुई। जब हमारे देश में पंचवर्षीय योजनाएँ शुरू की गई थी तो पहली पंचवर्षीय योजना में जो लक्ष्य रखा गया था वो दो पॉइंट में दो का लक्ष्य रखा गया था, जबकि प्राप्ति इससे कहीं ज़्यादा की हुई थी। दूसरी योजना से लेकर के और दसवीं योजना तक का जो लक्ष्य रखा गया था वो पाँच प्रतिशत या उससे अधिक रखा गया था, लेकिन पांचवी योजना के बाद, पांचवी योजना में पाँच प्रतिशत का लक्ष्य हमें प्राप्त हुआ था और पांचवी योजना के बाद लगातार पाँच से ज़्यादा का लक्ष्य हमें प्राप्त हुआ था। लेकिन तीसरी, चौथी और दूसरी योजना में पाँच प्रतिशत से कम की वृद्धि रही, यानी कि औसतन जो वार्षिक वृद्धि दर थी वो पाँच प्रतिशत रही। सेकंड है प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, increase in per capita income. जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, आज़ादी के समय जब पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी उन्नीस सौ पचास इक्यावन में, उस समय जो प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि दर थी वो भी ना के बराबर थी, यानी कि लगभग जीरो प्रतिशत थी। जैसा कि वी के आर वी राव ने अनुमान लगाए थे तो उसमें जीरो पॉइंट पाँच यानी कि आधा प्रतिशत से भी कम थी। तो यहाँ पर जो जीरो पॉइंट पाँच यानी कि लगभग आधा प्रतिशत थी, जो कि योजनाओं की अवधि में तीन प्रतिशत रही। प्रति व्यक्ति जो आय है वो कितने प्रतिशत रही? तीन प्रतिशत की दर से उसमें वृद्धि हुई थी। तो ये भी हमारे लिए काफ़ी मतलब फायदेमंद रही कि योजनाओं के काल में प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि रही, जो कि तीन प्रतिशत औसतन वृद्धि दर रही थी। नेक्स्ट है पूंजी निर्माण की दर में वृद्धि। पूंजी निर्माण की दर बचत तथा निवेश की दर पर निर्भर करती है, जिसमें योजनाओं की अवधि में काफ़ी वृद्धि हुई। जब उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जो बचत की दर थी वो 8.6 थी, 8.6 थी उन्नीस सौ पचास इक्यावन में 8.6 थी, जो कि 2015-16 में बत्तीस पॉइंट के आसपास, यानी कि लगभग बत्तीस पॉइंट में तीन प्रतिशत रही। ये थी बचत की दर। और जो सकल पूंजी निर्माण की जो दर थी वो दस प्रतिशत थी, जो कि पंद्रह सोलह में बढ़कर तैंतीस पॉइंट तीन, लगभग पूंजी निर्माण की दर तीन गुना बढ़ गई। तो ये भी काफ़ी फायदेमंद रही, यानी कि योजनाओं की अवधि में पूंजी निर्माण की दर में भी तीन गुना वृद्धि हुई। नेक्स्ट है कृषि में संस्थागत एवं तकनीकी परिवर्तन। कृषि में इंस्टीट्यूशनल चेंजेस भी हुए और टेक्नोलॉजिकल चेंजेस भी यहाँ पर हुए हैं योजनाओं की अवधि में, क्योंकि कृषि के विकास में जो योजनाओं का योगदान रहा है वो दो प्रकार से रहा है। पहला रहा है कृषि में जैसे भूमि सुधार लागू किए गए, भूमि सुधार किए। दूसरा है कृषि में महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी यानी कि प्रौद्योगिकी का रूपांतरण हुआ। तो भूमि सुधार में जैसे हमने बताया था कि भी किस प्रकार की भू सुधार जो प्रणालियाँ थी पहले भूमि में, जैसे जमींदारी प्रथा थी, महलवाड़ी प्रथा थी, रैयतवाड़ी प्रथा थी, यानी कि मध्यस्थ थे जमींदारों में यानी कि किसानों में, और बिचौलिए थे उनके बीच में, और उन मध्यस्थों का उन्मूलन किया था। जोतों का आकार एक उच्चतम सीमा निर्धारित की गई थी और जो विखंडित जोतें थी, बिखरी हुई जोतें थी, उनको चकबंदी को अपना करके उनको एक जगह पर फिक्स कर दिया गया था, यानी कि चकबंदी प्रथा को, चकबंदी को लागू किया गया था, यानी कि इधर उधर बिखरे हुए जो जोतें थी उनको एक स्थान पर एक किसान को दे दिया गया था, इसको हम चकबंदी बोलते हैं। तो इस प्रकार से ये भूमि सुधार किए गए थे। और फिर उन्नीस सौ छियासठ से कृषि में टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया, उर्वरक, खाद और अच्छी किस्म के बीजों का प्रयोग किया गया, नई टेक्नोलॉजी को अपनाया गया, जिसका परिणाम क्या हुआ, हरित क्रांति। हरित क्रांति यानी कि उन्नीस सौ सत्तर अड़सठ में भारत में हरित क्रांति आई थी, जिसमें चावल का और गेहूं के उत्पादन में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई थी, यानी कि क्रांतिकारी वृद्धि हुई थी। तो यहाँ पर नेक्स्ट है उद्योगों का विकास। फिफ्थ नंबर पे है उद्योगों का विकास। उद्योग, उद्योगों का भी काफ़ी विकास किया गया योजना काल में। जैसे कि आपको पता है सेकंड पंचवर्षीय योजना थी, जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी, उसमें भारी उद्योगों का विकास या औद्योगिक उत्पादन में काफ़ी वृद्धि की गई थी, क्योंकि पूरा जो उद्देश्य था जो दूसरी पंचवर्षीय योजना का, वो भारी उद्योगों का विकास करना था। और जो तीन बड़े उद्योग दूसरी पंचवर्षीय योजनाओं में भी में ही लगाए गए थे, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, जो बड़े-बड़े जो उद्योग हैं इस लोहा और इस्पात के उद्योग, वो दूसरी पंचवर्षीय योजना में लगाए गए थे। और भारत की अर्थव्यवस्था संसार की दसवीं औद्योगिक अर्थव्यवस्था बन गई है। औद्योगिक विकास की जो दर रही है वो सात प्रतिशत औसत वृद्धि दर रही है। नेक्स्ट है आर्थिक आधारित संरचना का विकास। आर्थिक आधारित संरचना जिसमें यातायात के साधनों का विकास होता है, ऊर्जा और संचार के साधनों का विकास होता है। तो योजना काल में हमारे देश में रेलों का भी जाल बहुत ज़्यादा बिछाया गया है। भारतीय रेल जो है विश्व की सबसे लंबी रेल नेटवर्क बन चुकी है। दूरसंचार में भी काफ़ी विकास हुआ है और पहले जो बिजली का उत्पादन था उसमें भी काफ़ी वृद्धि हुई है। पहले बिजली का जो उत्पादन था हमारे देश में 2300 मेगावाट था। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो 2300 मेगावाट था और ये योजनाओं की अवधि में जो बढ़कर इसका जो उत्पादन हुआ है बिजली का तीन लाख तीस हजार आठ सौ इकसठ, तीन लाख तीस हजार आठ सौ इकसठ मेगावाट हो गया, यानी कि इतना ज़्यादा बढ़ गया है। इससे क्या प्रूव होता है, क्या साबित होता है कि योजनाओं की अवधि में जो हमारे यहाँ आर्थिक आधारित संरचना का भी काफ़ी विकास हुआ है। नेक्स्ट है सामाजिक आधारित संरचना का विकास। सामाजिक आधारित संरचना में कौन सा विकास आता है? जो शिक्षा के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, परिवार नियोजन के ऊपर जो विकास होता है उसको हम सामाजिक आधारित संरचना का विकास कहते हैं। तो देखो, जब हमारे देश में योजनाएं लागू की गई हैं, योजनाओं की अवधि में काफ़ी इसमें विकास हुआ है। जो मृत्यु दर, जो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में मृत्यु दर थी वो 27.4 थी, 27.4 प्रति हजार थी, जो कि 2016 में छः पॉइंट में चार प्रति हजार रह गई। यानी कि इतनी ज़्यादा जो मेडिकल फैसिलिटीज़ आई कि मृत्यु दर को कम कर दिया गया। तो इसका मतलब योजनाओं में सामाजिक आधारित संरचना पे भी विकास किया गया है, उसका भी विकास किया गया है। जीवन प्रत्याशा उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बत्तीस वर्ष थी, बत्तीस वर्ष थी, जो कि अब 2016 में अड़सठ पॉइंट तीन वर्ष हो गई बढ़कर। यानी कि जीवन जीने की आशा, जीवन प्रत्याशा, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ गई है। इसका क्या अर्थ है कि जो नियोजन काल था उसमें सामाजिक आधारित संरचना में भी विकास हुआ है। नेक्स्ट है रोजगार में वृद्धि। देखो, जो पंचवर्षीय योजनाएं थी उसमें रोजगार बढ़ाने का भी काफ़ी प्रयास किया गया है, इस क्षेत्र में भी काफ़ी प्रयास किया गया है। छठी पंचवर्षीय योजना में भी निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम लागू किए गए और सातवीं योजना तो रोज रोजगार उन्मुख योजना थी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार दे करके निर्धनता को उन्मूलन करना, निर्धनता का उन्मूलन करना उस योजना का प्रमुख उद्देश्य था। तो इस क्षेत्र में भी काफ़ी विकास किया गया है।
नेक्स्ट है आधुनिकीकरण, यानी कि मॉडर्नाइजेशंस, यानी कि काफ़ी संरचनात्मक परिवर्तन आए हैं, काफ़ी मॉडर्निटी आई है, आधुनिकीकरण हुए हैं, टेक्नोलॉजी अपनाई है। जैसे पहले हमारे यहाँ निर्वाह स्तर की कृषि की जाती थी, लेकिन जैसे जब पंचवर्षीय योजनाएं लागू की गई हैं तो इन योजनाओं में नई टेक्नोलॉजी हमारे यहाँ आई है। औद्योगिक क्षेत्र में भी, कृषि क्षेत्र में भी और सेवा क्षेत्र में भी, दूर संचार में भी, यानी कि संचार के साधनों में भी। पहले ज़माने में कोई कंप्यूटर नहीं होता था, कोई भी मोबाइल फ़ोन नहीं था, लेकिन आज प्रत्येक व्यक्ति के पास मोबाइल फ़ोन है, तो ये टेक्नोलॉजी है। पहले लैपटॉप कंप्यूटर नहीं थे तो लेकिन आज सभी के पास लैपटॉप कंप्यूटर ज़्यादातर लोगों के पास उपलब्ध हो जाते हैं, ये भी टेक्नोलॉजी है। तो काफ़ी टेक्नोलॉजी यानी कि नई मॉडर्नाइजेशन को अपनाया है। संरचनात्मक परिवर्तन भी हुए हैं। जैसे पहले हमारे देश में कृषि का योगदान बहुत ज़्यादा था, यानी कि 50 परसेंट जो से भी ज़्यादा जो इनकम थी वो कृषि से प्राप्त होती थी, लेकिन अब 50 परसेंट से ज़्यादा आय जो है तृतीय क्षेत्र से यानी कि सेवाओं से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है आत्मनिर्भरता तथा आत्मविश्वास। आत्मनिर्भरता और आत्मविश्वास। आत्मनिर्भरता तथा आत्मविश्वास के संबंध में भी निश्चित रूप से इन योजनाओं की अवधियों में सफलता मिली है। चौथी योजना के आरंभ से योजनाओं की वित्त व्यवस्था में जो विदेशी सहायता का जो प्रतिशत था उसका योगदान भी कम होता जा रहा है। उदाहरण के लिए विदेशी सहायता का अनुपात जो तीसरी योजना में 12.8 प्रतिशत था, तीसरी योजना में 12.8 प्रतिशत था, ये कम होकर के छठी सातवीं योजना में, छठी सातवीं योजना में 10 प्रतिशत रह गया और आठवीं योजना में केवल 6.6 प्रतिशत रह गया। इन योजनाओं में निर्यातों में भी वृद्धि हुई है और केवल निर्यातों में भी वृद्धि नहीं हुई है बल्कि निर्यातों का विविधीकरण हुआ है। पहले हम केवल कच्चे माल के निर्यातक थे, यानी कि केवल प्राथमिक उत्पादों के ही निर्यातक थे, लेकिन अब निर्मित उत्पाद, इंजीनियरिंग की वस्तुएं, आभूषण, सॉफ्टवेयर सेवाओं का भी अब हम निर्यात करते हैं, यानी कि निर्यातों में विविधीकरण हुआ है योजनाओं की अवधि में। आयात प्रतिस्थापन में भी सफलता मिली है। आयात प्रतिस्थापन क्या होता है कि जिन वस्तुओं का हम आयात करते हैं वैसी ही वस्तुएं अपने देश में उत्पादित करते हैं, इसे हम आयात प्रतिस्थापन कहते हैं। तो आयात प्रतिस्थापन में भी हमें काफ़ी सफलता मिली है। तो प्यारे बच्चों, ये थी सभी सफलताएं योजनाओं की अवधियों में। नेक्स्ट हम आपको कराने जा रहे हैं योजनाओं के दौरान प्राप्त होने वाली असफलताएँ, यानी कि कौन सी असफलताएँ इन योजनाओं की अवधि में हमें मिली हैं। भारत में नियोजन का मुख्य उद्देश्य जीवन स्तर को ऊंचा उठाना, आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को प्राप्त करना, धन और आय की विषमता को दूर करना, समाजवादी समाज की स्थापना करना था। लेकिन योजनाओं की उपलब्धियों का अध्ययन करने के बाद हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि भारतीय नियोजन पूरी तरह से सफल नहीं हुआ। नियोजन की मुख्य असफलताएँ निम्न प्रकार से हैं। पहली है जीवन स्तर में बहुत कम वृद्धि। प्रत्येक पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य यही था कि जीवन स्तर में वृद्धि की जाए। यहाँ पर जीवन स्तर में वृद्धि तो दूर की बात रही, जीवन के लिए जीवन के लिए नितांत आवश्यक वस्तुओं की भी पूरी पूर्ति नहीं हो पा रही है। देखिए, एक व्यक्ति को, एक स्वस्थ व्यक्ति को 2508 कैलोरी की कैलोरी भोजन की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसे केवल 2400 कैलोरी भोजन प्राप्त होता है। आज भी 21 पॉइंट में 9 प्रतिशत जो जनसंख्या है वो निर्धनता से, निर्धनता रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है। आज भी प्रत्येक व्यक्ति को 16 मीटर कपड़ा एक वर्ष में उपलब्ध हो रहा है। कीमतों में वृद्धि, दूसरा पॉइंट, केवल पहली पंचवर्षीय योजना को छोड़ करके बाकी सभी योजनाओं में लगातार कीमतों में वृद्धि हुई है, जबकि जबकि योजनाओं का मुख्य लक्ष्य है कि स्थिरता के साथ विकास करना, कीमत स्थिरता के साथ विकास करना, जो कि प्राप्त न हो सका। तीसरा है, तीसरी जो असफलता है, बेरोजगारी में वृद्धि। प्रत्येक योजना के साथ बेरोजगारी की दर में वृद्धि होती चली गई है। 2.3 प्रतिशत रोजगार के अवसर प्राप्त होते हैं तो योजनाओं की अवधि में श्रम पूर्ति में 2.5 प्रतिशत की वृद्धि हो गई है, यानी कि श्रमिक ज़्यादा बढ़ रहे हैं जबकि रोजगार के अवसर में कम प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। फोर्थ है उत्पादन में धीमा विकास। जो उत्पादन का जो विकास है वो बहुत धीमा रहा है योजनाओं की अवधि में। फिफ्थ है आधारिक संरचना का कम विकास। आधारिक संरचना का कम विकास हुआ है, उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि योजनाएं तो सही बन रही हैं, सही तरीके से बन रही हैं, लेकिन उनका इम्प्लीमेंटेशन जो है, कार्यकरण है, वो सही ढंग से नहीं हो रहा है, क्योंकि बीच में जो लाल फीता शाही है, जो अफसर लोग हैं वो गड़बड़ी करते हैं, सही तरह से इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पर नहीं हो रहा है। आय व धन के बंटवारे में असमानता। प्रत्येक योजना का या योजनाओं के जो दीर्घकालीन उद्देश्य थे वो भी यही था, में मुख्य उद्देश्य था कि आय व धन के बंटवारे में असमानता को कम करना, लेकिन असमानता कम होने की बजाय असमानता बढ़ी है। नेक्स्ट है अकुशल प्रशासन। जो योजनाओं के काल में जो प्रशासन है वो अकुशल रहा है, उसी की वजह से योजनाएं असफल रही हैं। सुदृढ़ आधार का अभाव, ये भी योजनाओं की असफलता है। जो सही जो आधार होता है, जो ढांचा होता है, वो नहीं बन पाया है योजनाओं में, उसका अभाव पाया गया है। अधिक महत्वाकांक्षी जो योजनाएं थी वो अधिक महत्वाकांक्षी रही हैं, जबकि उनकी पूर्ति नहीं हो पाई है, जो लक्ष्य रखा था उसको प्राप्त नहीं किया गया था। बचत व निवेश की वृद्धि का विरोधाभास, कोई भी किसी भी देश का आर्थिक विकास बचत और निवेश की वृद्धि पर निर्भर करता है, लेकिन यहाँ विरोधाभास दिखाई देता है। बचत और निवेश में तो वृद्धि हुई है, बचत और निवेश की जो प्रतिशत दर है जो उसमें वृद्धि हुई है, लेकिन फिर भी आर्थिक विकास नहीं हुआ है। तो ये बहुत सारी असफलताएं इन योजनाओं में हमें मिली हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, हमने आज आपको कराया योजनाओं की सफलताएं, असफलताएं और उन्नीस सौ इक्यानवे तक की रणनीतियाँ। इसी के साथ हम अपने लेक्चर को विराम देते हैं और आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद।